नमस्कार, मैं हूं Om Dwivedi और स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल The Self यानी smart education and learning forum में। दोस्तों, आज हम आपके सामने जो टॉपिक लेकर के आए हैं उसका नाम है India China border dispute. दोस्तों, ये टॉपिक इंटरनेशनल रिलेशनशिप वाले पार्ट से जुड़ा हुआ है और इसलिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत चाइना सीमा विवाद के बारे में लगभग रोज़ ही अखबारों में देखा जा रहा है। शुरुआत में लगभग 5-6 मई के आसपास ladakh में स्थित pyong tso lake, जो कि संसार की सबसे ऊंची खारे पानी की झील मानी जाती है, और सिक्किम के नाकुला में दोनों सेनाओं के बीच झड़प देखी गई। तब से कई बार कभी गलवान वैली में जो कि pyong tso lake के नॉर्थ में है, और कभी चांग चेनमो नदी घाटी और डेमचोंग में लगातार झड़प हो रही है। देखा गया कि चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने अपनी सेना को तैयार रहने के आदेश भी दिए, जिन्हें युद्ध का संकेत माना गया। तभी अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने भारत चीन के बीच मध्यस्थता करने की पेशकश की, जिसे चीन ने साफ इनकार कर दिया और कहा कि चीन और भारत के बीच मध्यस्थता के लिए किसी तीसरे की ज़रूरत नहीं है। और भारत ने कहा कि भारत चीन के साथ सीमावर्ती क्षेत्रों में शांति बनाए रखने के लिए, संप्रभुता यानी सॉवरेनिटी मेंटेन रखने के लिए और राष्ट्रीय सुरक्षा बनाए रखने के लिए अग्रसर है। भारतीय सैनिकों ने बॉर्डर मैनेजमेंट के लिए काफ़ी जिम्मेदारी भरा रोल प्ले किया है। ऐसा पहली बार नहीं है कि भारत और चाइना के बीच सीमा विवाद देखने को मिल रहा है, पहले भी कई बार ऐसे विवाद देखने को मिले हैं। पूरे मुद्दे को समझने के लिए हमें थोड़ा सा इसका background जानने की ज़रूरत है। दोस्तों, 1947 में भारत आज़ाद हुआ और उन्नीस सौ उनचास में माओ त्से तुंग की सरकार चाइना में बनी। यहाँ से संबंधों की नई शुरुआत हुई। भारत ही ऐसा पहला नॉन कम्युनिस्ट कंट्री यानी गैर साम्यवादी देश था जिसने चाइना को राजनीतिक मान्यता दिलाने में मदद की और यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन में भी उसे मान्यता दिलाने की कोशिश की। उन्नीस सौ चौवन में भारत चाइना के बीच पंचशील समझौता हुआ और 1955 में बांडुंग कॉन्फ्रेंस में भी दोनों देशों ने एक दूसरे का सहयोग किया। यहां तक सब अच्छा चल रहा था, पर उन्नीस सौ सत्तावन में दोनों देशों के बीच दरार आना शुरू हो गई और वजह थी सीमा विवाद यानी बॉर्डर डिस्प्यूट और तिब्बत इशू। ये दो इश्यूज ऐसे थे जिसके कारण से दरार देखने को मिली।
भारत ने चाइना के तिब्बत के अधिकार को उन्नीस सौ चौवन के पंचशील एग्रीमेंट में स्वीकार कर लिया था, किंतु तिब्बत में हो रहे प्रशासन के दमन का समर्थन भारत स्वीकार नहीं कर पाया। 20 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में भारत के नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर रीजन में ladakh बॉर्डर पर चाइना ने हमला किया और जम्मू एंड कश्मीर के कुछ क्षेत्रों पर चाइना ने कब्जा कर लिया। इस युद्ध का मेन रीजन बताया गया कि भारत का दलाई लामा को शरण देना, जबकि सही में चाइना अपनी शक्ति का प्रदर्शन करना चाहता था जिससे भारत कमजोर दिखे। इसके बाद 1965 और 1971 के इंडिया पाकिस्तान युद्ध में भी चाइना ने पाकिस्तान को इनडायरेक्ट सपोर्ट किया। यहां से चाइना के मंसूबे साफ दिखने लग गए थे। फिर भी कई बार अलग-अलग इंटरनेशनल और नेशनल प्लेटफॉर्म्स पर रिलेशंस को ठीक करने की कोशिश की गई, पर कभी भी चाइना का पॉजिटिव एटीट्यूड देखने को नहीं मिला। काफ़ी समय से देखा जा रहा है कि साउथ एशिया में इंडियन डोमिनेशन कम करने के लिए चाइना हमारे पड़ोसी जैसे श्रीलंका, पाकिस्तान, बांग्लादेश, म्यांमार और नेपाल में सैन्य सहयोग बढ़ा रहा है और उसने कई बार सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश, जो कि भारत का हिस्सा है, उसको अपना हिस्सा कहा है। LAC, line of actual control में स्टैंड ऑफ और फेस ऑफ जैसी कंडीशंस बार-बार बनती रहती है, क्योंकि दोनों ही देश एलएसी से जुड़े कुछ इलाकों पर अपना अधिकार जताते हैं। भारत और चाइना लगभग 3488 किलोमीटर यानी 3488 किलोमीटर्स की बाउंड्री शेयर करते हैं। भारत एलएसी की लंबाई 3488 किलोमीटर होने का दावा करता है, वहीं चाइना इसे अप्रॉक्सीमेटली 2000 किलोमीटर, लगभग 2000 किलोमीटर ही मानता है। ladakh, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश ऐसे स्टेट्स या यूटी हैं जिनकी सीमा चाइना के साथ लगती है। दोस्तों, एलएसी को तीन सेक्टर्स में डिवाइड किया गया है। वेस्टर्न सेक्टर जो कि ladakh वाला रीजन है, मिडिल सेक्टर जो कि हिमाचल प्रदेश वाला रीजन है, और ईस्टर्न सेक्टर जिसमें सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश आता है। कई विवादों के चलते अभी तक प्रॉपर बाउंड्री डिमार्केशन नहीं हो पाया है, मतलब प्रॉपर सीमांकन नहीं हो पाया है। उन्नीस सौ बासठ के इंडिया चाइना युद्ध के बाद चाइना ने अपना कब्जा कुछ ऐसे इलाकों में बना रखा जिससे वो अक्साई चिन और एनएच दो तक आसानी से पहुंच सके। अब हम जानते हैं ladakh रीजन की स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस, मतलब सामरिक महत्व। ladakh भारत के नॉर्थ में स्थित है और पोंगयोंग त्सो झील इसी ladakh में आती है। इस झील का एक तिहाई हिस्सा, मतलब लगभग 45 मील का हिस्सा भारत में है और दो तिहाई हिस्सा चाइना के कंट्रोल में है। एक गांव चुशुल, जो कि बॉर्डर से 15 मील की दूरी पर है और उन्नीस सौ बासठ में चाइना ने इसी चुशुल पर हमला किया था। यहीं पर रेजांगला दर्रा है जहां युद्ध को अंजाम दिया गया था। और पोंगयोंग सो झील जहां से एलएसी पास करती है वो चुशुल के रास्ते में आती है और मौजूदा समय में चाइना इस चुशुल अप्रोच का यूज भारत में घुसने के लिए कर सकता है। अब हम जानते हैं इस रीजन के थोड़ा सा इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट के बारे में। पोंगयोंग सो के किनारे पर कई सारी छोटी-छोटी पहाड़ियां हैं जिन्हें फिंगर्स के नाम से जानते हैं और भारत फिंगर 4 तक अपना अधिकार मानता है, लेकिन चाइना फिंगर 2 तक अपना दावा करता है। और कारगिल वॉर 1999 के समय चाइना ने फिंगर 5 तक अपनी सड़क भी बना ली है। भारत ने दौलत बेग ओल्डी सेक्टर में अपनी सड़क बनाई जो कि लेह को काराकोरम दर्रे से जोड़ती है और भारत से अक्साई चिन जाने के लिए सियाचिन ग्लेशियर में स्थित सब सेक्टर नॉर्थ एकमात्र ऐसा इलाका है जहां से अक्साई चिन तक जाया जा सकता है। सब सेक्टर नॉर्थ तक दो सड़कों का निर्माण किया गया है। पहली नुब्रा रिवर वैली में सोसोमा से सासर ला पास से गुजरती है और दूसरी श्योक रिवर वैली के साथ-साथ दुर्बुक से मुर्गो और देसपांग से होकर गुजरती है। अक्साई चिन तक पहुंचने का दूसरा रास्ता चांगचेनमो नदी घाटी से होकर गुजरता है। इसके लास्ट पॉइंट पर हॉट स्प्रिंग चौकी है। इसके अलावा इंदस यानी सिंधु नदी घाटी के नगारी में चीन का फौजी अड्डा है और एन एच दो सौ उन्नीस नगारी से ही होकर गुजरता है। अब जानते हैं कि what steps should be taken to rectify the clash. इस विवाद को सुलझाने के लिए हमें क्या-क्या स्टेप्स लेने चाहिए।
दरअसल अगर एक्सटर्नल अफेयर्स के बारे में बात करें तो चाइना और अमेरिका के बीच एक बड़ा तनाव है जो कि ट्रेड वार के कारण है। हांगकांग में विद्रोही गतिविधियां हैं और कोरोना संकट के कारण देशों में गुटबाजी हो गई और कोल्ड वार जैसी कंडीशन बनी हुई है। इस तनातनी को ठीक करने के लिए बाइलेटरल पॉलिटिकल डायलॉग्स की ज़रूरत है। बॉर्डर को परमानेंट बनाने के लिए दोनों ही देशों का पॉजिटिव एटीट्यूड अपनाना पड़ेगा। सॉलिडेटरी यानी सौहार्द को बढ़ाने के लिए दोनों को पहले की तरह कॉमर्शियल यानी बिजनेस रिलेशंस और कल्चरल यानी सांस्कृतिक रिश्तों को मजबूत करना होगा। विवादों के दौरान लिए गए स्टेप्स जिससे मिलिट्री टेंशन क्रिएट हुई है उन्हें वापस लेना होगा और सीमा विवाद के लिए दोनों देशों की समस्याओं को समझते हुए मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जैसी कुछ स्टेप्स उठाने होंगे। इंटरनेशनल और रीजनल लेवल पर कॉमन अंडरस्टैंडिंग डेवलप करनी होगी और दोनों ही देश जानते हैं कि युद्ध किसी भी समस्या का समाधान नहीं है, तो इस युद्ध वाले पार्ट को पूरी तरह से ख़त्म करना होगा। और ये वक्त कोरोना पेंडेमिक से डील करने का है, क्योंकि इस महामारी की चपेट में बड़े-बड़े विकसित देश बर्बाद हो रहे हैं और ऐसे में ज़रूरी है कि सभी देश एक दूसरे के साथ मिलकर काम करें, विश्व में सामूहिक एकता बनाएं और अपने-अपने लेवल पर विश्व को बचाने की कोशिश करें। यहां पर मैं अपनी बात समाप्त करता हूं। आगे जो भी steps India China border dispute से रिलेटेड लिए जाएंगे वो मैं आपको अपने अगले वीडियोस में बताता रहूंगा। अगर यहां तक मेरी बात आप तक पहुंच पाई है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। अपने विचार मुझे कमेंट्स के माध्यम से ज़रूर बताएं और आप मुझे मेरी ईमेल आईडी the self education group at Gmail dot com पर मेल भी कर सकते हैं। आप मुझे मेरे फेस।